Hello guys, मेरा नाम है विशाल और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वालें किस तरीके से आप best laptop चूज कर सकते हैं How to choose a perfect laptop for you या फिर आप कह सकते हो complete laptop buying guide मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके के processor आपको लेने चाहिए RAM आपको कौन सी लेनी चाहिए graphic card आपको लेना चाहिए नहीं चाहिए तो guys पूरा मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ अगर आप एक new laptop purchase करने जा रहे हो तो आपको इन चीजों को मैं याँ पर आपको 7 point बताऊँगा इन 7 point का आपको जरूर खयाल रखना है तभी आप अपने लिए एक perfect laptop डून पाओगे अपने लिए perfect laptop select कर पाओगे अगर guys आपको under 30,000, 40,000, 50,000 in price में best laptop चाहिए तो मैं description में link दे दे रहा हूँ अगर आपको कोई भी doubt हो इस video में कहीं पे भी तो आप मेरे से instagram पर contact कर सकते हैं चलिए guys शुरू करते हैं number one पर जो चीज आती है हम लोग को laptop में ध्यान रखना रहते हैं वो है performance performance जो है depend करती है हमारे laptop के processor पर mainly यह जो component है performance के लिए processor बाकि और भी यहाँ पर storage device भी हैं उसको भी हम लोग discuss करेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग processor की आपने देखा होगा कि कई सारे processor यहाँ पर available रहते हैं जैसे कि Pentium, Atom Core processor हो गया या फिर AMD A4, AMD A6 हो गया उसके बाद थोड़े performance वाले high performance laptop आते हैं जैसे कि Core i3 हो गया या फिर Ryzen 3 हो गया Ryzen 5, Core i5, Core i7 अब देखिए गाइस यहाँ पर जो सबसे वीक वाले processor आते हैं जो कि यहाँ पर Adam हो गया Pentium हो गया AMD A4 हो गया यह जो processor है उन लोगों के लिए अच्छे हैं जिनको ज़्यादा heavy work मतलब कुछ भी heavy work नहीं करना है laptop में song सुनने है, movie देखने है थोड़ी सी internet browsing करने है email करने, pdf open करने, file open करने है that's it अगर आपको इतना काम रहते है तो आप Adam processor या फिर Celeron हो गया, Pentium processor हो गया इनके साथ जा सकते हो इन laptop की जो price रहती है around 10-15,000 में यह processor आपको मिल जाते है इसके बाद जो processor आता है वो एक Core i3 अगर आप student है थोड़ा सा आपको movies वगर देखनी है internet browsing करने है, digital marketing के लिए laptop ले रहे हो, कुछ presentation बनाने है तो आप Core i3 processor के साथ जा सकते हो इसके बाद guys यहाँ पर आता है Core i5 या पिर कह सकते हो Ryzen 5, Ryzen 3 भी जो है i3 के performance के बराबर है इसके बाद guys आजाता है Ryzen 5 और Core i5 जो की gaming और video editing, coding इन सबके लिए बहुत अच्छा है इसके बाद Core i7 आता है Core i9 आता है या फिर Ryzen 7 आता है यह जो हैं काफी ज़्यादा powerful processor है जहाँ पर guys आप अच्छे से कोई भी काम कर सकते हो high end game खेल सकते हो बिना किसी lag के video editing, video rendering या फिर guys आप कोई भी compromise नहीं करना चाहते है speed में तो आप इन processor के साथ जा सकते हो इनकी price जो है around 70,000 के above आपको देखने को मिलती है 60,000-70,000 के above इन processor की price देखने को मिलेगी अब guys processor के बाद यहाँ पर आ जाता है storage storage guys यहाँ पर basically HDD और SSD यह दो type की आपको अभी देखने को मिलती है laptop में HDD जो है hard drive जो है यहाँ पर इसका price जो है कम रहता है लेकिन इसकी speed भी जो है वो कम है SSD जो है new technology है जहाँ पर आपको speed काफी ज़्यादा अच्छी देखने को मिलती है लेकिन इसकी price भी थोड़ी ज़्यादा रहती है तो guys अगर आपका अच्छा budget है तो आप SSD के साथ जाहिए यह बहुत ज़्यादा reliable है light weight है battery को consume करती है और guys यहाँ पर आपको fast performance भी SSD में देखने को मिलती है इसके बाद guys आता है RAM अब RAM आपको 4GB लेनी है 8GB लेनी है 16GB यह depend करते है जितना ज़्यादा RAM लेते हो आप उतना smooth performance आपके laptop में देखने को मिलते हैं लेकिन आपको यह भी नहीं करने है कि अगर आप Core i3 processor में 16GB RAM लगा रहे हो तो उसको कोई भी मतलम नहीं रहेगा RAM एक temporary memory है जब आप ज़्यादा application एक साथ run करते हो तब आपको ज़्यादा RAM की जरुवत पड़ती है मैं recommend करूँगा कि Core i3 के लिए आप 4GB या maximum 8GB RAM को use कर सकते हो बाकि ज़्यादा से ज़्यादा 16GB की जो RAM है वो enough है अगर आपको high performance laptop Core i7 वगर के साथ चलाते हो तो system GB या 8GB जो RAM है वो enough है यहाँ पर जो nest ही जाती है वो एक graphics अब graphics क्या है यहाँ पर मैं लिए हम लोग को दो graphics देखने को मिल जाते हैं दो type के एक होते हैं integrated graphic एक होते है dedicated graphic अब integrated graphic क्या रहता है जो हमारे laptop का processor रहता है उसी का एक part रहता है integrated graphic जो आप help करता है graphical चीजों में जब आपकी जो image की quality रहती है test की जो quality देखते हो आप जितनी भी image वीडियो अपने laptop screen पर देखते हो उसमें आपको help करता है graphics तो guys अगर ज़्यादा तर यह graphics जो है जो gaming करते है वीडियो editing करते है तो उनके लिए graphics जो है बहुंच जदा जरूरी है वो भी dedicated graphics अब dedicated graphics जो है वो एक अलग graphics अलग से एक graphics आपके laptop में लगा रहता है जिसके पास अपना separate CPU रहता है अपनी separate RAM रहती है सारी जीजें उसकी separate रहती है तो वो हो गया dedicated graphics और integrated graphics वो है वो आपके ही processor CPU का एक part रहता है integrated graphics तो आप integrated graphics ले सकते हो अगर आपको gaming, video, editing, high graphic software नहीं चलाने है तो आप integrated graphics वाले laptop ले सकते हो जिनकी price जो है कम रहती है अगर हम compare करे dedicated graphic वाले laptop से तो guys dedicated graphic card उनी लोगों को लेना है जिनको gaming, video, editing, high graphic software चलाने है तो guys इसके बाद आता है display अब आपको display यहाँ पर आपको देखने को मिलती है HD, full HD उसके बाद ultra HD या फिर 4K कह सकते हो आप तो guys यहाँ पर जो है देखिए display आपको HD और full HD भी काफी ज़्यादा अच्छी quality में मिलती है लेकिन अगर आप जब gamers हो तो आपको HD display नहीं लेनी है आपको या तो full HD display लेनी है या फिर आपको 4K जो है display लेनी है यह picture quality अगर आप movies भी ज़्यादा देखते हो अपने laptop में तो भी आपको full HD या फिर 4K के साथ ही जाना है जिनकी price आपको about 40,000 ही देखने को मिलती है तो guys next चीज़ जो यहाँ पर आती है वो है operating system अब आपको कौम सा operating system लेना है तो जब आप laptop लेने जाते हो आपको most popular जो operating system है Windows देखने को मिलेगा आप Windows के साथ जा सकते हो बहुती best operating system है और popular operating system है Linux, DOS अगर आप coding वगर करते हो तो आप Linux से DOS के साथ जा सकते हो अगर आप Apple के laptop लेते हो तो वहाँ पर आपको Mac operating system देखने को मिल जाता है तो guys operating system आप बाद में change भी कर सकते हो आप अपने nearest computer center में जाके भी content करके वहाँ से आप change करवा सकते हो या फिर खुदी आप उसको boot करके operating system को easily change कर सकते हो अब guys यहाँ पर last जी जो आजाती है features अब आपको अपने laptop के features देखने है जैसे कि touch screen आपको laptop चाहिए तो आप touch screen laptop ले सकते हो fingerprint sensor आपको मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है उसके according आप laptop देख सकते हो and guys battery backup भी एक point है तो battery backup भी आप देखना कि आपको at least to 3 cell battery वाला laptop लेना है जो कि आपको 6 to 7 hours का battery backup देता है अगर आप 2 cell battery वाला laptop लेते हो तो वो आपको maximum 3 to 4 hours का ही battery backup देने वाला है 3 cell या 4 cell laptop लेंगे तो 7 to 10 hours का battery backup आपको laptop में देखने को मिल जाते है so I hope guys आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी अभी आप समझ गए होगे कि नया laptop लेने के time आपको किंच चीजों का ध्यान रखना है कोई भी doubt हो आप Instagram पर मेरे से contact कर सकते हो या फिर आप नीचे कमेंट करके भी मेरे से पूछ सकते हो थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो